हे दोस्तों, सब्सक्राइब करें हमारे YOHELP यूट्यूब चैनल को और इस बेल आइकन को दबाइए सरकारी नौकरी के वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। ये एकदम फ्री है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का YOHELP न्यूज़ में। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि सरकार की तरफ से पच्चीस सौ रुपये ट्रांसफ़र किए गए हैं लोगों के अकाउंट में। आप सबको पता होगा देश भर में लॉकडाउन चल रहा है कोरोना वायरस की वजह से। ऐसे में सरकार सभी गरीब परिवारों की मदद कर रही है। सरकार ने दो अलग अलग किस्तों में पैसे भेजे हैं। पहली किस्त में सरकार ने एक हज़ार रुपये सभी गरीब परिवारों के अकाउंट में भेजे हैं। उसके बाद जो है सरकार ने पंद्रह सौ रुपये की दूसरी किस्त भेजी है। तो इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि किस तरह से और किन किन लोगों को ये पच्चीस सौ रुपये ट्रांसफर किए गए हैं सरकार की तरफ से। साथ ही साथ वीडियो में सारी इन्फॉर्मेशन देखेंगे कि आप अपना नाम कैसे चेक कर सकते हैं कि आपको ये पैसे मिले हैं या नहीं मिले हैं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही साथ घंटी को यानी कि बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि गवर्नमेंट की तरफ से जब भी कोई भी नए अनाउंसमेंट होते हैं तो वीडियोज़ के माध्यम से उसकी इन्फॉर्मेशन आपको घर बैठे सबसे पहले मिल जाए फ्री में। तो चलिए ये सारी लिस्ट चेक करने के लिए आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगी, तो वहाँ पर क्लिक करके जो है आप जो पेज ओपन होगा इंटरफेस इस तरह से आपको दिखाई देगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कोविड नाइन्टीन अनुग्रह राशि भुगतान टू पंद्रह सौ रुपये की ये किस्त है। पहली किस्त जो थी वो एक हज़ार रुपये की थी, जो कि बहुत सारे लोगों को मिल गई है, दूसरी भी बहुत सारे लोगों को मिल गई है। तो दोनों को सेम तरीके से चेक कर सकते हैं। आप ऊपर देखेंगे तो पहली किस्त की डिटेल आप यहाँ पे देख सकते हैं, कोविड नाइन्टीन अनुग्रह राशि भुगतान एक एक हज़ार रुपये की। तो पहले लोगों को एक एक हज़ार रुपये दिए गए, उसके बाद सरकार ने दोबारा जो है पंद्रह पंद्रह सौ रुपये लोगों के अकाउंट में ट्रांसफ़र किए हैं। तो इस तरह से टोटल पच्चीस सौ रुपये जो है गरीब परिवारों के अकाउंट में ट्रांसफ़र किए गए हैं। कमेंट करके आप अपने शहर का नाम, ज़िले का नाम, स्टेट का नाम कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और ये बात ज़रूर बताइएगा कि आपको ये पैसे आए हैं कि नहीं आए हैं। और साथ ही साथ अपने स्टेट का नाम, शहर का नाम इसलिए भी बताइएगा कि अगर गवर्नमेंट की तरफ से कोई भी बड़े अनाउंसमेंट होते हैं, कोई भी नया नोटिफिकेशन आता है, सरकार की योजनाओं का कोई भी नया ऐलान होता है, तो वीडियोस के माध्यम से उसकी इन्फॉर्मेशन आप तक घर बैठे फ्री में पहुंच जाए। तो चलिए मैं फटाफट आपको बता देता हूं कि किन लोगों को जो है ये पैसे ट्रांसफ़र हुए हैं। तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। तो इस पर हम क्लिक कर देते हैं और इसके बाद यहाँ पर आपका इस तरह से इंटरफेस ओपन हो जाएगा पेमेंट टू। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने ज़िले का नाम सेलेक्ट करना है, ठीक है। उसके बाद आप अगर शहरी क्षेत्र में रहते हैं तो शहरी क्षेत्र, ग्रामीण में रहते हैं तो ग्रामीण। ये सिलेक्ट करने के बाद आपको अपना नगर निगम सेलेक्ट करके खोजें पर क्लिक कर देना है। तो सारे ऑप्शन पर हम क्लिक करते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर कोई भी एक जिला सेलेक्ट करता हूँ, आप जिस भी जिले के रहने वाले हो आपको वो सिलेक्ट करना है। आप शहरी क्षेत्र के हैं या ग्रामीण क्षेत्र के हैं, जो हो वो आप सिलेक्ट करिएगा। नगर पालिका का चयन आप जो चाहे वो नगर पालिका का चयन आप कर सकते हैं। देखिए सारी डिटेल मैंने फिल कर ली। उसके बाद इस खोजे के ऑप्शन पर हमने यहाँ पर क्लिक कर दिया। तो देखते हैं यहाँ पर कितने लोगों को ये पैसे आए हैं। आप देख सकते हैं कि जो ये डिस्ट्रिक्ट है, मैं बात कर रहा हूँ अजमेर डिस्ट्रिक्ट की, उसकी जो नसीराबाद जो ये है, नसीराबाद सिटी है, उसका वार्ड नंबर एक में टोटल 59 कैंडिडेट्स को ये पैसे जो है वो मिले हैं, ठीक है। तो यहाँ पर विफल अस्वीकृत भुगतान, ठीक है, तो यहाँ पर अधिक जानकारी आपको राइट साइड पे दिख रही होगी, इस अधिक जानकारी पर जो है हम यहाँ पर क्लिक कर देते हैं। तो जैसे ही हमने ये अधिक जानकारी पर क्लिक कर दिया तो यहाँ से जो है आपको उन सभी कैंडिडेट्स की लिस्ट आ जाएगी जो कि वार्ड नंबर एक से जिनको इन पैसों का जो है वो लेन देन हुआ है और ये पैसे उनको मिले हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सबके यहाँ पर नाम दिए गए हैं, ठीक है, उनके फादर का नाम यहाँ पर दिया गया है, जिस भी कैंडिडेट्स को मिला है उनका नाम दिया गया है, उनके फादर का नाम दिया गया, उनकी वाइफ का नाम दिया गया है और ये पंद्रह सौ रुपये की दूसरी किस्त दी गई है और यहाँ पर ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल दिखा रहा है। तो इस तरह से हमने क्या चेक किया कि आप अपना नाम देख सकते हैं। आपको करना क्या है, आप अपने ज़िले का नाम सिलेक्ट करें, अपने गाँव का नाम सिलेक्ट करें, ठीक है, शहरी क्षेत्र है या ग्रामीण क्षेत्र में वो सिलेक्ट करिएगा, अपने नगर निगम का सिलेक्शन करिएगा, उसके बाद अपना नाम देख करके आप देख सकते हैं आपकी पूरी डिटेल आ जाएगी। पंद्रह सौ रुपये का ट्रांजेक्शन यहाँ पर सक्सेसफुल बता रहा है। इसी तरह से आप हज़ार रुपये के लिए भी ट्रांजेक्शन कर सकते हैं। तो जो पहली किस्त थी वो हज़ार रुपये की है जो कि आ गई है अकाउंट में, दूसरी किस्त जो है वो पंद्रह सौ रुपये की है। तो इस तरह से टोटल पच्चीस सौ रुपये जो है वो ट्रांसफ़र किए गए हैं कोरोना वायरस के समय सभी गरीब परिवारों के। तो कमेंट करके बताइएगा आपको ये पैसे मिले हैं कि नहीं। राजस्थान की सर, राजस्थान सरकार की तरफ से ये पैसे जो है लोगों के अकाउंट में ट्रांसफ़र किए गए हैं। आप कमेंट करके अपने शहर का नाम, जिले का नाम जरूर बताइएगा, ताकि अगर आपके क्षेत्र पर कभी भी कोई भी गवर्नमेंट की नई स्कीम्स आती है, गवर्नमेंट की तरफ से कोई भी नया अनाउंसमेंट होता है, तो वीडियोज़ के माध्यम से उसकी इन्फॉर्मेशन आपको बता दी जाएगी। ये जो स्कीम थी अभी सिर्फ राजस्थान सरकार की तरफ से राजस्थान के लोगों के लिए ये पैसे ट्रांसफर किए गए हैं। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। Thank you so much.